Good morning, welcome to AIMS ambitious institute of mathematical science. तो कैसे हैं आप लोग? आज हम लोग फिर आपके लिए एक नए क्वेश्चन के साथ आए हुए हैं जो बीपीएससी में सिक्सटी फिफ्थ बीपीएससी में पैंसठवीं बीपीएससी में पूछा हुआ क्वेश्चन है। क्वेश्चन कैलकुलस पोर्शन से है। क्या कहता है क्वेश्चन, डायरेक्ट देखते हैं, फिर इसके बारे में हम लोग आगे डिस्कस करेंगे। कहता है कि प्रूव करना है, प्रूव that double integration का क्वेश्चन है, double integration under root mod y minus x square d x d y को प्रूव करना है कि three pi plus eight by कितना हो जाएगा, सिक्स होगा, जहां पे मेरा आर क्या है माइनस वन से one and zero to two. That is यहाँ पे डबल इंटीग्रेशन का क्वेश्चन है जो कि मेरा आर है जो यहाँ दिया हुआ है। तो डबल इंटीग्रेशन में जब भी आर डोमेन जो होगा वो मेरा क्या होगा, टू डायमेंशनल स्पेस से होगा, यानी कि कोई ना कोई एक रीजन होगा, कोई ना कोई एक एरिया होगा। तो ये यहाँ पे अगर इस आर को जो डिस्क्राइब करने का तरीका इसको थोड़ा देखें तो कहता है कि एक्स का वैल्यू माइनस वन से वन है और वाई का वैल्यू जीरो से टू है, ये दोनों दिया हुआ है। डबल इंटीग्रेशन में मेरा रीजन दिया हुआ है, एक function of two variable f x y दिया हुआ है जो कि under root mod y minus x square है। इसका वैल्यू जो हमको फाइंड करके देना है three pi plus eight by six होगा, है ना। इसके अंदर में मॉड भी लगा हुआ है, तो कहीं ना कहीं ये फंक्शन, ये जो डोमेन है आर है, इसमें नेगेटिव और पॉजिटिव दोनों आ सकता है, है कि नहीं। तो सॉल्यूशन हम लोग करते हैं और देखते हैं। और इससे रिलेटेड भी अगर ये क्वेश्चन हम लोग अच्छे से कर लेते हैं आज, तो इससे रिलेटेड इस तरह का क्वेश्चन हम कुछ एक्सरसाइज इस वीडियो के अंत में देके जाएंगे, ताकि वो आप लोग आगे बनाएंगे इन्हीं कॉन्सेप्ट को देखते हुए। और अगर आपको चेक करना है तो उसका आंसर भी हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, आप टेलीग्राम में जाके वहां से देख सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ठीक है, स्टार्ट करते हैं वीडियो। सॉल्यूशन में सबसे पहले हम क्या करेंगे, लिखेंगे क्या जो मेरा दिया हुआ है, क्योंकि जनरली सब्जेक्टिव क्वेश्चन में जो प्रॉपर तरीके से अगर लिखते हैं तो उसमें क्या होता है कि मार्क्स काटने का कोई भी चांस नहीं रहता। हम लोग शॉर्टकट नहीं करेंगे, स्टेप बाय स्टेप चलेंगे। जहां हमको लगे कि यहाँ कुछ पोर्शन या कुछ स्टेप स्किप करें तो कर सकते हैं, नहीं तो पूरे अच्छे से लिखेंगे जिससे कि कोई भी मार्क्स मेरा ना कटे। तो सबसे पहले जो दिया हुआ है हम उनको लिख लेते हैं, कितना, mod y minus x square d x d y. और जहां पे मेरा कहता है कि आर क्या है, तो कहता है कि R is the region bounded by minus one to one and zero to two. That is R को अगर हम लोग तोड़ेंगे यहां से, that is कितना हो जाएगा, रेंज क्या है, माइनस वन से एक्स का वैल्यू वन है आर में, रीजन में, और जीरो से वाई का वैल्यू कहता है टू। इसी डोमेन में, इसी रीजन में ही इस डबल इंटीग्रेशन का वैल्यू मुझे क्या करना है, फाइंड करके देना है। ओके, सबसे पहले यहाँ पे जो मॉड है ना, इनको तोड़ते हैं कि हो सकता है ये नेगेटिव और पॉजिटिव इस रीजन में आए। तो पहले ये रीजन उससे अच्छा है कि ड्रॉ कर लेते हैं, इस रीजन को ड्रॉ करते हैं। क्या है, माइनस वन से वन, तो कोऑर्डिनेट ले लेते हैं। ये हो गया, this is x axis, this is y axis and this is our origin. Okay, y, okay, minus one से वन के बात कर रहा है, माइनस वन से वन, एक्स का वैल्यू माइनस वन से वन, तो ये ले लेते हैं हम x बराबर माइनस वन और यहाँ कर देते हैं x बराबर वन। x का वैल्यू माइनस वन से वन दे दिए। Y कहता है मेरा जीरो से कितना है बच्चों, टू है, तो y zero से टू, इसी पे ले लेते हैं। एक हो गया y zero that is x axis, और एक ले लेते हैं यहाँ पे ये हो गया y इक्वल टू टू और y इक्वल टू जीरो तो मेरा यहीं पे होगा, x एक्सिस ही हो जाएगा। तो रीजन कौन सा है मेरा, रीजन जो ये रेक्टेंगल बन रहा है, y का वैल्यू जीरो से लेकर टू तक, x का वैल्यू माइनस वन से वन तक, इसी रीजन इसी r में मुझे क्या करना है, इस डबल इंटीग्रेशन के वैल्यू को फाइंड करना है। तो इसमें हम लोग देखते हैं, अगर इस रीजन को थोड़ा सा हम लोग ड्रॉ करेंगे तो कैसा दिखेगा, थोड़ा सा ये है मेरा r, ये है मेरा r, ये है r, ठीक, इसी r पे हम लोग को फाइंड करना है वैल्यू, ये है पूरा का पूरा r। ओके, अब आते हैं इस फंक्शन पे, जो दिया हुआ फंक्शन है इस पे बात करते हैं। तो सबसे पहले क्या करेंगे, मॉड का प्रॉपर्टीज देख लेते हैं कितना होता है, इसको कैसा लिख सकते हैं, ये हो जाएगा y माइनस एक्स स्क्वायर जब मेरा क्या हो जाए कि y माइनस एक्स स्क्वायर पॉजिटिव हो जाए, और माइनस हो जाएगा y माइनस एक्स स्क्वायर जब मेरा y माइनस एक्स स्क्वायर क्या हो जाए, नेगेटिव हो जाए। दोनों केस में थोड़ा सा इसको एलिबरेट करते हैं और अच्छा से। तो y माइनस एक्स स्क्वायर देगा जब मेरा क्या हो y ग्रेटर देन हो जाए एक्स स्क्वायर। अच्छा इक्वलिटी भी लगा दे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि दोनों के केस में तो जीरो ही होगा। नीचे में कितना हो गया एक्स स्क्वायर माइनस वाई हो जाएगा जब मेरा क्या हो y less than x square हो जाए, है ना। ग्रेटर देन हम चाहे तो यहाँ भी लगा सकते हैं, नीचे एक जगह लगाए कोई दिक्कत नहीं है। ओके, तो y माइनस एक्स स्क्वायर और एक्स स्क्वायर माइनस वाई इस मॉडुलस के अंदर होगा, इसका मतलब ये फंक्शन जो है फंक्शन ऑफ टू वेरिएबल जो मेरा गिवन है वो दो पार्ट में डिवाइड हो रहा है, ऐसा कुछ हमको यहाँ दिख रहा है। लेकिन कंडीशन है जब y ग्रेटर देन एक्स स्क्वायर हो और y less than x square हो, इसमें कर रहा है तो y कब एक्स स्क्वायर से बड़ा होगा और कब एक्स स्क्वायर से छोटा होगा ये कैसे डिसाइड करेंगे हम लोग। तो एक काम करते हैं ना, y बराबर एक्स स्क्वायर का ग्राफिक खींच देते हैं, ड्रॉ कर लेते हैं। y बराबर एक्स स्क्वायर क्या होगा, पाराबोला होगा, है ना। तो पाराबोला का ग्राफ हम ड्रॉ कर लेते हैं, उसमें से देख लेंगे जब हम क्या करेंगे वर्टिकली चलेंगे तो y क्या होता है ऊपर में इंक्रीज करता है एज कंपेयर x, और जब हम हॉरिजॉन्टली चलेंगे फ्रॉम लेफ्ट से राइट तो x मेरा क्या होगा इंक्रीज करेगा। इसका मतलब अगर हम ऊपर की ओर देखेंगे तो y मेरा ज्यादा होगा पाराबोला के, अगर पाराबोला के हम लोग राइट साइड देखेंगे तो मेरा x ज्यादा होगा, ठीक है। तो इसी ग्राफ को हम लोग यहाँ पे ड्रॉ करते हैं, कहाँ पे, यहाँ y बराबर एक्स स्क्वायर को ड्रॉ करना है ना, तो ऐसा कुछ जाएगा y बराबर एक्स स्क्वायर, ऐसा कुछ जाएगा y बराबर एक्स स्क्वायर। ये क्या है मेरा y बराबर एक्स स्क्वायर, क्या है बच्चों ये ये मेरा कर्व है y equal to x square. अब y इक्वल टू एक्स स्क्वायर में देखो तो ये जो पोर्शन है ऊपर वाला पोर्शन है ना, ये जो पोर्शन है ऊपर वाला पोर्शन, ये वाला इसमें मेरा क्या होगा पॉजिटिव होगा y ग्रेटर देन एक्स स्क्वायर, और यहाँ छोटा जो पोर्शन दोनों दिख रहा है इसमें मेरा क्या होगा y लेस देन होगा एक्स स्क्वायर से। तो कैसे कह सकते हैं हम आसानी से इसमें कि ये जो पोर्शन है इस पोर्शन में मेरा क्या होगा y ग्रेटर देन हो जाएगा एक्स स्क्वायर से, और ये जो छोटा वाला पोर्शन है इसमें y लेस देन हो जाएगा एक्स स्क्वायर से, और ये वाला में भी बोल सकते हैं कि y लेस देन हो जाएगा एक्स स्क्वायर से। तो मेरा जो इंटीग्रेशन है वो दो पार्ट में डिवाइड हो जाएगा। आगे करते हैं, एक हो जाएगा पॉजिटिव पार्ट के लिए, एक हो जाएगा नेगेटिव पार्ट के लिए, जो भी रीजन आर दिया हुआ है उसी रीजन आर में, है ना। ओके, सो सो हम यहाँ क्या लिख सकते हैं बच्चों, डबल इंटीग्रेशन आर, उसको दो पार्ट में हम लोग तोड़ देंगे, mod y minus x square d x d y को किसमें, डबल इंटीग्रेशन आर, जब मेरा क्या हो जाए एक पार्ट हो जाए ऊपर वाले के लिए, तो एक काम करते हैं ना, इसी में से हम क्या करते हैं यहाँ पे रीजन का वैल्यू लिखते चलते हैं साथ ही साथ। कैसे, यहाँ पे देखते हैं, अगर हम y पॉजिटिव वाले केस पे लेके चले तो x का वैल्यू अगर हम लिमिट लेते हैं डबल इंटीग्रेशन में, अगर x को ट्रीट करते हैं एज ए कांस्टेंट लिमिट के लिए तो y मेरा वेरी करेगा अपर, यानी कि इस तरीके से, इस तरीके से, तो y का वैल्यू हो जाएगा पाराबोला से लेकर टू तक, जब मेरा क्या y greater than x square में बात करें। और जब लोअर में बात करेंगे तो मेरा कैसे चलेगा लोअर में, तो लोअर से भी हम देख सकते हैं वो चलेगा ऐसा करके कुछ करके इधर से इधर चलेगा, तो y इक्वल टू जीरो से लेकर y कहाँ तक जाएगा बच्चों, मेरा पाराबोला तक जाएगा। तो दो पार्ट का रेंज भी देख लिए, x का वैल्यू तो माइनस वन से वन ही है, तो x का वैल्यू माइनस वन से वन, पहला रेंज के लिए y चलेगा पाराबोला से लेकर टू और दूसरे वाले के लिए जीरो से लेकर पाराबोला। तो दोनों केस में हम लोग यहाँ पे देख लेंगे कितना हो जाएगा मेरा, x का वैल्यू अगर ले लेते हैं माइनस वन से वन पहला वाले पार्ट के लिए, जब y बड़ा हो एक्स स्क्वायर से, उस केस में y बराबर कहाँ से चलेगा मेरा, पाराबोला से लेकर टू तक, तो ये हो जाएगा root under y minus x square, है ना। उस केस में कितना हो जाएगा root under y minus x square, थोड़ा इसको अच्छा से लिखते हैं, root under y minus x square, ये हो गया d y d x plus x का वैल्यू तो माइनस वन से वन ही जाएगा। जब मेरा दूसरा रीजन के लिए देखेंगे, कौन से रीजन के लिए, ये जो नीचे में है y less than x square के लिए, y less than x square के लिए, उस केस में कितना चलेगा, जीरो से लेकर पाराबोला, तो उस केस में चलेगा ये y का वैल्यू जीरो से लेकर पाराबोला एक्स स्क्वायर, और उस केस में मेरा x स्क्वायर माइनस y हो जाएगा dy d x। Clear. अब कुछ नहीं बचा, ये बस सिंपल क्वेश्चन बन गया डबल इंटीग्रेशन का। अब इसको सॉल्व करेंगे और जो मेरा रिक्वायर्ड रिजल्ट है वो अपने आप आ जाएगा। अब कुछ नहीं है, फटाफट करके हम लोग क्या करते हैं, तेजी से इसको सॉल्व करते हैं जल्दी जल्दी। माइनस वन से वन हो गया, यहाँ पे y माइनस एक्स स्क्वायर, जल्दी जल्दी आप लोग भी क्या कर सकते हैं, इसको जल्दी जल्दी करके इसको कर सकते हैं। किसके रिस्पेक्ट में कर दिए, y के रिस्पेक्ट में। यहाँ पे हो गया एक्स स्क्वायर से टू, ये हो गया dx, फिर माइनस वन से वन हो गया एक्स स्क्वायर माइनस वाई पर पावर थ्री बाई टू, क्योंकि जब भी हम y के रिस्पेक्ट में करेंगे तो वहां पे ट्रीट होगा कितना, वहां पे ट्रीट हो जाएगा x एज ए कांस्टेंट। तो यहाँ पे भी देख सकते हैं x का फंक्शन को कांस्टेंट किए, y के रिस्पेक्ट में किए हुए आसानी से हो गया। अब ये इतने यहाँ पे कितना हो गया, two by three minus one से वन, यहाँ टू दे देंगे, टू माइनस एक्स स्क्वायर हो जाएगा, टू माइनस एक्स स्क्वायर पर पावर थ्री बाई टू, और माइनस लो लिमिट तो x square minus x square कितना हो जाएगा बच्चों, जीरो। तो ये हो गया, और यहाँ माइनस वन से वन हो गया, यहाँ पे कितना हो गया माइनस थ्री बाई टू, ठीक है, minus two by three, sorry minus two by three इतना हो गया। और यहाँ कितना हो गया, अपर लिमिट एक्स स्क्वायर से zero minus low limit x का वैल्यू जीरो कर देंगे तो सॉरी वाई का वैल्यू जीरो कर देंगे तो कितना हो गया एक्स स्क्वायर पर पावर थ्री बाई टू, ये हो गया डी एक्स। करना क्या है, कुछ नहीं, बस कैलकुलेट करना है। Two by three minus one से one, two minus x square पर power three by two d x, यहाँ माइनस यहाँ माइनस प्लस हो गया two by three minus one से वन, और यहाँ पे हो गया एक्स क्यूब डी एक्स। गौर से देखोगे तो x cube is odd function and two minus x square is even function. Range मेरा है माइनस वन से वन, तो प्रॉपर्टीज ऑफ डेफिनेट इंटीग्रल्स हम लोग ये बोल सकते हैं कि इवन फंक्शन है तो two times into zero to one हो जाएगा इंटीग्रल, और ये ऑड फंक्शन है तो इनका वैल्यू कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, इनका वैल्यू कितना हो जाएगा, जीरो होगा। कहाँ से हम लोग लिख सकते हैं यहाँ पे इसका वैल्यू को, पहले एक लाइन लिख लेते हैं, इसका वैल्यू को लिख सकते हैं टू टाइम्स कर दे तो फोर बाई थ्री जीरो से one two minus x square पर power three by two d x और प्लस टू बाई थ्री ये हो गया जीरो। कहाँ से, कहाँ से तो हम लोग बोल सकते हैं कि एक्स क्यू इज, चूंकि x cube is odd function, कैसा फंक्शन है, ऑड फंक्शन, तो इंप्लाइज करेगा माइनस वन से one x cube d x कितना zero by properties of definite integral, है ना, and two minus x square is even function, ये पूरा का पूरा इस पे पावर अगर हम थ्री बाई टू भी दे देंगे कोई फर्क नहीं पड़ता, तो भी इवन ही होगा, इवन फंक्शन। अगर ये इवन फंक्शन है तो इंप्लाइज करेगा माइनस वन से one two minus x square पर पावर थ्री बाई टू, इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं टू टाइम्स इंटू जीरो से वन एक्स टू माइनस कितना, टू माइनस एक्स स्क्वायर पर पावर थ्री बाई टू, ये वाला पोर्शन हम लोग यहाँ पे कवर कर सकते हैं। अब ये सिंपल हो गया, आसान हो गया, four by three two minus x square है, ये तो हो गया जीरो, ठीक है, ओके। इंप्लाइज कर गया डबल इंटीग्रेशन आर जो दिया हुआ है mod y minus x square d x d y, कितना हो गया बच्चों मेरा, यहाँ पे एक झलक देख लेते हैं थोड़ा सा क्या था, ओके दो पोर्शन एक साथ चला गया, यहाँ पे हो गया मेरा, कहाँ गया, four by three, four by three two minus x square होगा, फोर बाई थ्री है ना, फोर बाई थ्री जीरो से one two minus x square पर power three by two d x. अब ये कितना का एक इंटीग्रल का बचा, अब इसमें कुछ नहीं है, फटाफट पुट करते रहो और आंसर आने लगेगा। पुट कर देते हैं, सब्स्टिट्यूट कर देते हैं, x equal to root two sine theta, तो यहाँ से कर देते हैं डी एक्स बराबर रूट टू साइन का हो जाता है कॉस थीटा, थीटा का d theta. Okay, two minus x square बराबर टू, वन माइनस कितना हो जाएगा, तो हो जाएगा sine square theta equal to two cos square theta. That means that means two minus x square पर power three by two equal to two पर power three by two cos square theta कितना हो जाएगा बच्चों, तो कॉस क्यूब थीटा हो गया। अब एक और है, at x equal to zero पे थीटा मेरा कितना दे देगा, या साइन थीटा ही मेरा दे देगा जीरो, जिसमें कि मेरा थीटा बराबर भी जीरो हो जाएगा। And at x equal to कितना है, वन है, उस केस में मेरा साइन थीटा कितना हो जाएगा, one by root two. That means अगर फर्स्ट क्वाड्रेंट में या कितना कितना वैल्यू हो जाएगा, pi by four. So so double integration का वैल्यू क्या हो गया बच्चों, सब्स्टिट्यूशन का हेल्प लेके हम लोग कर लिए। अब तो ये बहुत आसान हो गया, इसमें कुछ और रहा नहीं, ये बहुत तेजी से बन जाएगा। ओके, ये हो गया मेरा फोर बाई थ्री हो गया, जीरो से लेकर पाई बाई फोर हो गया, इसका वैल्यू हो गया टू पर power three by two cos cube theta, और डी थीटा का भी वैल्यू, डी एक्स का वैल्यू हो गया root two into cos theta, theta का डी थीटा। टू पर power three by two into root two, तो टी पर टू पर power square four by two यानी कि four, four is to four, four is to four by three, यहाँ पे हो गया जीरो से पाई बाई फोर। यहाँ कॉस क्यूब और कॉस थीटा, कॉस पर पावर फोर थीटा, तो इसको लिख सकते हैं one plus cos two theta by two का स्क्वायर, कॉस पर पावर फोर थीटा को तो लिख ही सकते हैं क्योंकि अब इंटीग्रेट ना करना है हमको। तो यहाँ पे हो गया सिक्सटीन बाई थ्री और ये हो गया जीरो से लेकर pi by four, one plus नीचे तो फोर हो जाएगा, तो one plus cos square two theta और plus two cos two theta divided by हो गया ये मेरा फोर थीटा का हो गया डी थीटा। क्लियर? ये फोर फिर कैंसिल हो जाएगा, फिर आगे कर लेंगे। कॉस स्क्वायर थीटा को भी हम लोग देखते हैं कितना हो जाएगा, sixteen by three into four अगर कॉमन ले लेते हैं जीरो से पाई बाई फोर, यहाँ पे वन प्लस कितना था, one plus two cos two theta, और कॉस स्क्वायर टू थीटा को फिर हम लोग लिख सकते हैं वापस one plus cos four theta divided by two, one plus cos four theta divided by two, ठीक है, डी थीटा। लीनियर में करना है, मोटिव क्या था मेरा, मोटिव था कि इस डिफरेंशियल इक्वेशन को सॉल्व करना है, सॉरी ये जो इंटीग्रेशन है उनको सॉल्व करना है, तो उनको क्या कर दिया, लीनियर में कर दिया, ताकि लीनियर का हमको साइन या कॉस में अगर आ जाता है, मल्टीपल ऑफ एंगल आए कोई प्रॉब्लम नहीं, तो उनको हम आसानी से क्या कर सकते हैं, सॉल्व कर सकते हैं। तो यहाँ पे इसको वन को लिख दिया, two cos theta, cos square two theta को लिख सकते हैं one plus cos two theta by four two, ये फोर फोर कैंसिल कर देंगे तो यहाँ पे फोर बाई थ्री हो जाएगा, है ना, उस फोर को यहाँ पे ले लिए हैं, तो ये ऊपर हो गया फोर बाई थ्री। अब इंटीग्रेट करना है one plus one by two तो थ्री बाई टू, तो three by two d theta का थीटा प्लस टू कॉस का हो जाता है sine two theta divided by two, ओके, यहाँ पे हो गया cos four theta, that means sine four theta divided by four by two eight, कितना हो गया जीरो से लेकर पाई बाई फोर। ओके, तो यहाँ पे हो गया फोर बाई थ्री, यहाँ पे थ्री बाई टू और इधर हो जाता है पाई बाई फोर, ना हो गया प्लस टू टू कैंसिल हो जाता है, यहाँ पे हो गया sine two pi by four that is pi by two plus यहाँ पे हो जाएगा मेरा साइन पाई बाई एट। ये क्या हुआ बच्चों, अपर लिमिट। लोअर लिमिट में थीटा का वैल्यू जीरो तो जीरो, साइन जीरो जीरो और यहाँ भी साइन जीरो जीरो, तो लोअर लिमिट तो मेरा जीरो ही रह गया। तो ये कितना हो गया फोर बाई थ्री, यहाँ हो गया three pi by eight plus sine pi by two one और बाकी साइन पाई वाला तो जीरो ही हुआ। तो यहाँ से हो जाता है four by three into eight और इधर कितना हो गया थ्री पाई प्लस एट, यहाँ से कितना आ गया निकल के, आ, ये तो कट जाएगा तो हो जाएगा three pi plus eight by six हो गया three pi plus eight by six. Hence जो मेरा मांगा गया था, जो मेरा रिक्वायरमेंट था वो क्या हो गया, फुलफिल हो गया। तो hence double integration R root under mod y minus x square d x d y का वैल्यू जो मुझसे मांगा गया था वो हम लोग आसानी से लाके दे दिए। जो मांगा गया था उसको हम लोग क्या किए, आसानी से लाके दे दिए। ठीक है, क्लियर? यही प्रूव करने बोला था हमको, प्रूव्ड हो गया। एक झलक इस क्वेश्चन को वापस हम देखते हैं कि क्या किया अभी तक। ठीक है, क्वेश्चन मेरा दिया हुआ था डबल इंटीग्रेशन में, हम इस मॉडुलस को ब्रेक किए जो ओवर the reason दिया हुआ, पता चला इस रीजन are में, ये रीजन are में ये दो पार्ट में डिवाइड होता है, कभी पॉजिटिव होता है कभी नेगेटिव होता है। तो ये मॉडुलस वाले फंक्शन को हम दो दो पार्ट में ब्रेक कर दिए, जैसे ब्रेक किया उसके अकॉर्डिंग मेरा लिमिट आ गया। अब दो यहाँ पे डबल इंटीग्रेशन हो गया, दो फंक्शन मेरा कैसा डबल इंटीग्रेशन का है, डबल इंटीग्रेशन को जैसे सॉल्व करते हैं उसको आसानी से हम लोग सॉल्व कर दिए। जब वाई के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेट करेंगे तो एक्स मेरा कॉन्स्टेंट होता है, और जब एक्स के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेट करते हैं अगर उसमें फंक्शन वाई रहता है तो वाई मेरा कांस्टेंट हो जाएगा, है ना। यानी एक वेरिएबल के रिस्पेक्ट में करेंगे तो उनको छोड़ के बाकी सारे जितना वेरिएबल होता है वो ट्रीट होगा मेरा एज ए कांस्टेंट। यहां से ये क्लियर हो गया। उसके बाद क्या था, उसके बाद कुछ नहीं था, जो मेरा क्वेश्चन का था डिमांड कि हाँ उसको इंटीग्रेट करके final three pi by plus eight by six करना है, वो प्रूव हो गया, कुछ भी नहीं है। इससे रिलेटेड अभी हम एक क्वेश्चन देते हैं और आपको ट्राई करना है, वो आपके लिए एक्सरसाइज हुआ। एक्सरसाइज एक क्वेश्चन देंगे, वो एक्सरसाइज रहेगा, उसको बनाना है और अपना आंसर वेरीफाई करवाना है। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया होगा, वहां से एक्सरसाइज मिलेगा। क्या है इसी पैटर्न पे है कि अगर इस तरह का क्वेश्चन आगे भी अगर और आता है तो कैसे हम बनाएंगे। जैसे एक देते हैं इवेलुएट, सीधे वैल्यू निकालना है, evaluate double integration R cos maximum, क्या करें एंगल में मैक्सिमम ले लिए, एक्स क्यूब वाई पर power three by two d x d y.
एंगल है, कॉस का एंगल में दिए हुए हैं मैक्सिमम एक्स क्यू और y पर पावर थ्री बाई टू, दोनों में से कौन सा ज्यादा होगा, यानी कौन बड़ा होगा कौन छोटा होगा, मैक्सिमम वैल्यू किनका होगा, तो ये कैसे डिसाइड करेंगे जब तक कि दोनों के बीच में एक रिलेशन नहीं होगा। जब तक कि एक्स क्यू और y पर पावर थ्री बाई टू के बीच में एक रिलेशन हम लोग डेवलप नहीं करेंगे तब तक ये कैसे डिसाइड कर सकते हैं कि एक्स क्यू बड़ा हो जाएगा कि मेरा वाई क्यू बड़ा हो जाएगा, कैसे डिसाइड करेंगे। तो एक रिलेशन हमको देखना पड़ेगा कि कब बड़ा और छोटा तब आता है जब पहले देख तो लो कि बराबर कब है। बराबर से अगर ऊपर जाओगे तो हो सकता है एक बड़ा हो जाए तो बराबर से नीचे वो छोटा हो जाएगा, या लेफ्ट साइड में कोई बड़ा हो रहा है तो राइट साइड में वो छोटा हो जाएगा, है ना। तो पहले उनको इक्वल करके तो देखो क्या रिजल्ट आता है। हाँ, अब आर क्या है, where where R is the region, R is the region bounded by bounded by the inequalities. Inequalities कौन सा, जीरो से x का वैल्यू वन एंड जीरो से y का वैल्यू क्या दिए वन। इसको दूसरे तरीके से भी लिख सकते हैं। दूसरे तरीके से क्या लिख सकते हैं, that is को हम लिख सकते हैं r को, r को जैसे अभी जो क्वेश्चन दिया हुआ था उसके हिसाब से अगर लिखे तो वो ऐसा दिखेगा और जीरो से वन, that means x का वैल्यू जीरो से वन और y का वैल्यू जीरो से वन। बाउंड लिखने का और बहुत तरीका है, जैसे कि एक r ऐसा भी लिख सकते हैं zero comma one interval cross product से zero comma one, Cartesian product of two set, that is ये x का रेंज है ये y का रेंज है, तो ही तो ये r होगा टू डायमेंशनल स्पेस से, that is जो भी r होगा वो क्या होगा, एक रीजन होगा, एक रेक्टेंगल बनेगा, क्योंकि इनइक्वलिटीज है तो एक रेक्टेंगल होगा। क्लियर है। उसी कॉन्सेप्ट पे है कि मैक्सिमम एंगल दिए हुए हैं, कब ज्यादा और कम होगा, तो इसका मतलब अगर एक्स क्यू कभी बड़ा है वाई पर पावर थ्री बाई टू से तो कहीं ना कहीं इस केस में कुछ बनेगा, और वाई थ्री वाई पर पावर थ्री बाई टू अगर एक्स क्यू से बड़ा है तो कहीं ना कहीं इसी रेक्टेंगल के अंदर ही हमको करना है, बाहर से कोई मतलब नहीं है, इसी रेक्टेंगल के अंदर करना है। उम्मीद है ये क्वेश्चन आपको समझ में आया जो भी हम किए, और साथ में ये क्वेश्चन जो दिए हुए हैं ये आपसे बन जाएगा जो भी हम पढ़े उससे रिलेटेड। मिलते हैं फिर एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।